आज ज़्यादा बातें नहीं करेंगे, डायरेक्ट स्टार्ट करेंगे ब्राइडल नेकलेस बनाना। सो, सबसे पहले मैं कॉपर वायर ले रही हूँ। कॉपर वायर में से मैंने ये टुकड़ा लिया है और यह कॉपर वायर की साइज़ है 0.5 mm। ये तार मैं ले रही हूँ, इतना सा टुकड़ा मैंने कट किया है, ये एक साइड का पार्ट रहने वाला है। नाउ ये kundan ले रही हूँ, ये सेंटर वाला kundan मेरा रहने वाला है और ये मीनाकारी kundan है और मैं तीन kundan मरून कलर के लेने वाली हूँ। ये मरून कलर का है सेंटर में। नाउ यहाँ पे सिंपली हमें तार को इस तरह से डालना है। मैं यहाँ से एक साइड से आप देख सकते हैं फिफ्थ और फोर्थ होल में से मैं तार को पास कर रही हूँ और सामने से सेकेंड एंड थर्ड होल में से मैं ये तार को निकाल रही हूँ। नाउ तार को खींच लेंगे तो ये कुछ इस तरीके से दिखेगा। और सिमिलरली मैं दूसरा kundan भी ऐसे ही लगाऊंगी। नाउ यहाँ पे सारी डिज़ाइन अलग अलग होती है, अपने अकॉर्डिंग डिज़ाइन बनती है। तो मैं जिस डिज़ाइन अपने दिमाग में रख के ये बना रही हूँ तो ये कुछ इस तरीके से है, इसलिए अलग अलग होल में से मैं kundan को पास कर रही हूँ, मतलब तार को पास कर रही हूँ। यहाँ पे मैं फोर्थ होल में से ये तार को मैंने पास किया और सेकेंड होल में से भी मैं यहाँ से पास करूँगी। और आगे आप देख सकते हैं कि मैंने सेकंड एंड थर्ड होल में से ये जो हमारा तार है उसको मैं खींच रही हूँ, तो ये कुछ इस तरीके से दिखेगा, ठीक है। नाउ अभी मेरी जो डिज़ाइन है ये तीन kundan मैं मरून कलर का जो लगाने वाली हूँ वो नीचे राउंड शेप में आते हैं मेरे डिज़ाइन अकॉर्डिंग। और अब ये जो मैं kundan लगा रही हूँ ये समथिंग ड्रॉप ड्रॉप शेप जो होता है उस शेप में मैं ये नेकलेस अभी डिज़ाइन बना रही हूँ, ठीक है। सो now centre में से मैं यहाँ से तार को पास करूँगी और सेम उसी होल में से, सेंटर वाले होल में से मैं ये तार को निकालूंगी, लाइक this. बहुत सिंपल प्रोसेस है और यही प्रोसेस मैं आगे भी करूँगी। नाउ अभी तक आपने मेरा फ्री MasterClass अटेंड नहीं किया है, जस्ट अटेंड। अगर आप मेरा फ्री MasterClass अटेंड करते हो तो वहाँ से आपको बहुत सारी चीज़ सीखने को मिलने वाली है। तो मैं उसकी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रही हूँ, प्लीज़ उसको क्लिक करके आप मेरा फ्री MasterClass अटेंड कर सकते हैं। वहाँ पे आप बहुत सारी चीज़ें सीखने वाले हो। सो मिलते हैं लाइव में। Now back to this necklace. तो यहाँ पे मैं एक और kundan डाल रही हूँ। आप देख सकते हैं मैंने दोनों तार को अलग किया क्योंकि मैं फ्लावर शेप का जैसा बना रही हूँ। तो एक तार में मैंने kundan को इस तरीके से डाला, सेम दूसरी साइड भी मैं ऐसा ही कर रही हूँ। पहले होल में से तार पास किया और पहले ही होल में से तार को निकाला, ठीक है। नाउ फिर से मैं ऊपर एक kundan डाल रही हूँ ताकि मेरा पूरा फ्लावर जैसा शेप कंप्लीट हो। ओके सो यहाँ पे सेम सेंटर वाले पार्ट में से तार को निकालना है। जब भी आप ये सारे kundan अटैच करते जाते हो, सिंपली आपको तार खींचते जाना है, ठीक है, ताकि वो स्टडी और स्ट्रॉन्ग रहे। ओके नाउ ये आप देख सकते हैं ये फ्लावर शेप जैसा बन गया है। नाउ मैं दूसरी साइड भी सेम ही प्रोसेस करूँगी नेकलेस में। एक्चुअली सम टेक्निकल इश्यू की वजह से ये मेरा पूरा वीडियो शूट नहीं हुआ था, इसी वजह से मैं दूसरी साइड आपको वापस से दिखा रही हूँ। तो जितना हमारा नेकलेस मैंने अभी तक आपको सिखाया, सेम मैं दूसरी साइड अभी मैंने बना लिया है। अब आगे की प्रोसेस मैं डिटेल में मैं आपको बताने वाली हूँ, तो ध्यान से देखिए। देखिए ये सारे kundan हमने डाल दिए थे, उसके बाद हमें ये डोरी लगानी है। ये मैंने हैवी जो मोती वाली आती है डोरी, वही ये ली है और एक तार में सिंपली आपको ये डोरी डाल देनी है। ये कुछ इस तरीके से आएगी। Now plier की हेल्प से हम ये राउंड राउंड घुमाएंगे। एक हाथ से मैं kundan और डोरी को पकड़ रही हूँ, दूसरी हाथ से प्लायर पकड़ के उसको मैं राउंड राउंड घुमा रही हूँ, ठीक है। आपको एकदम टाइटली स्टडी स्ट्रॉन्ग तरीके से ये राउंड राउंड घुमाना है ताकि हमारे सारे kundan भी एकदम स्ट्रॉन्ग रहे, ठीक है। नाउ ये एक्स्ट्रा जो हमारा तार है, कॉपर वायर है, उसको मैं कट कर दूंगी और जितना भी हमारा कॉपर वायर बाहर दिख रहा है, थोड़ा सा ही दिखेगा, मैंने वो अंदर की ओर मैंने घुमा दिया है ताकि वो बाहर से बिल्कुल भी ना दिखे। Now look at this necklace, बहुत ही प्रीटी सा नेकलेस बना है और सच में रियल में आप देखोगे तो बहुत ज़्यादा हैवी दिख रहा है। सो now आगे की प्रोसेस में बढ़ते हैं। आप चाहो तो पूरा मोती लगा के पूरा नेकलेस हैवी कर सकते हैं, बट मेरा काम अभी यहाँ पे ये है कि मैं आपका एक कॉन्सेप्ट क्लियर करूँ, इसलिए मैं थोड़े से ही मोती हैंग कर रही हूँ, ठीक है। सो now मैंने ये जो आप देख रहे हैं, ये छोटा सा तार देख रहे हैं, ये फ्यूज़ वायर है। ये फ्यूज़ वायर के अंदर मैंने लॉक मोती को डाला। लॉक मोती दो एम एम का होता है। नाउ इसमें मैं मरून कलर का मोती डाल रही हूँ। ये जो मरून कलर का मोती आप देख रहे हैं, ये सिक्स एम एम का मोती है। नाउ ये तार को मैं आगे से इस तरीके से यू शेप में डाल करूँगी, because मैं kundan के अंदर सेंटर में मैं ये मोती हैंग करने वाली हूँ तो वो इजीली निकल जाए, इसीलिए मैंने ये यू शेप में डाला है। अभी ध्यान से देखिए कि किस तरीके से लगाना है। एक होल में से मैं ये फ्यूज़ वायर को डालूंगी और दूसरे होल में से निकालूंगी। Now plier की हेल्प से मैं इसको खींच लूँगी। सिंपल प्रोसेस है, करते जाना है। नाउ ये फ्यूज़ वायर को मैं मोती के आसपास यूं राउंड राउंड घुमाऊंगी, ओके। और एक्स्ट्रा जो हम हम सिर्फ दो या तीन राउंड घुमाए वो बहुत है, इनफ है वो, ठीक है। Now extra को मैं करूँगी कट।
सिंपली मैंने आपको दिखा दिया है कि कैसे मोती हैंग होता है। नाउ ये तीनों kundan में मैं आपको मोती हैंग करके पूरा नेकलेस ही अभी दिखाऊंगी। सो, ये आप देखिए, ये मेरा पूरा नेकलेस बन के रेडी हो चुका है। And now look at this earrings. Earrings भी बहुत ही डेलिकेट, मैंने जैसा है वैसा ही बनाया है। और बैक साइड पे मैंने जो हमारा स्टड होता है इयररिंग स्टड, वो मैंने लगाया है बी सिक्स थाउजेंड का यूज़ करके। So thank you so much for watching, bye.